नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। एसएससी जीडी 2022-23 के सभी के एग्जाम हो चुके हैं और सभी का एक ही इंतज़ार है आंसर की को लेकर और रिजल्ट कब तक आएगा। तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आंसर की आपको कहां से देखना है, कैसे आपको आंसर की चेकिंग करना है और Link Out आपको कहां से मिलेगा। तो प्लीज़ इस वीडियो में एंड तक बने रहे। चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि SSC GD के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट रहती है हमारे चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले प्रोवाइड कर दी जाती है। अगर आपने एक्सपेक्टेड कट ऑफ वाली वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ वो वीडियो जाकर दे दीजिए, देखिए, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपको पूरी डिटेल में बताया है कि जो कट ऑफ है वो मेल फीमेल स्टेट वाइज आपको कट ऑफ बताइए, तो आप वो वीडियो जरूर से देख लेना, क्योंकि जो वीडियो मैंने बनाई है पूरी मेहनत से बनाई है, उसमें पूरा मैंने expected cut off based on analysis है, तो आप प्लीज़ वो वीडियो जाकर जरूर देखना। तो चलिए चलते हैं हम साइट पर। तो यहाँ पर मैं स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की ऑफिशियल साइट पर हूँ। अब आपको यहाँ से आंसर की को आपको कैसे देखना है तो ये मैं आपको बता देता हूँ। तो आपको सिंपली कुछ नहीं करना है, लॉगिन वाले सेक्शन में आपको अपने आप को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद जब आप जो SSC GD वाले सेक्शन में जाओगे तो वहाँ पर आपको एक आंसर की का सेक्शन भी मिलेगा नीचे, वहाँ से भी आप आंसर की देख सकते हो, या आप सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम की ऑफिशियल साइट पर आंसर की वाले सेक्शन में जाकर भी आंसर की देख सकते हो। तो जैसी आंसर की आएगी तो हमारे चैनल के माध्यम से आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। लेकिन मैं आपको एक एक्सपेक्टेड डेट बता देता हूं आंसर की कब तक आ जाएगी। तो तो मैं यहाँ पर आपको एसएससी सीजीएल 2021 और एसएससी सीएचएसएल 2021 की जो आंसर की रिलीज़ करी थी, कितना दिन का इन्होंने गैप लिया था एसएससी ने, उसके बेस्ड पर आपको बताऊंगा। तो आपसे यहाँ पर बात करूँ कि एसएससी सीजीएल 2021 में अपने 21 अप्रैल को यहाँ पर एग्ज़ाम थे वो ख़त्म हुए थे, और वहीं इन्होंने प्लस 11 दिन बाद अपने को आंसर की रिलीज़ कर दी थी और दो महीने बाद इन्होंने रिजल्ट दे दिया था। किसका? सीजीएल का। इसी बेस्ड पर मैं आपको जीडी का भी बताऊंगा। वहीं सीएचएसएल की बात करूं तो 10 जून को अपना जो एग्ज़ाम था वो यहाँ पर ख़त्म हुआ था सीएचएसएल का 2021 में, और वहीं इन्होंने 12 दिन बाद अपने को आंसर की दे दी थी, मतलब कितने को 22 जून को आंसर की दे दी थी और बयालीस दिन बाद इन्होंने रिजल्ट अनाउंस्ड कर दिया था, मतलब डेढ़ महीने बाद इन्होंने रिजल्ट अनाउंस्ड कर दिया था। इसी बेस्ड पर मैं आपको एसएससी जीडी का बताऊं तो अपना जो एग्ज़ाम है वो कब ख़त्म हुआ, अपना एग्ज़ाम हुआ है चौदह फरवरी को ख़त्म। अब चौदह फरवरी को एग्ज़ाम ख़त्म हुआ है तो आपको बता देता हूँ कि अगर रिजल्ट में अपन बारह दिन ऐड कर कर चले तो अपना जो आंसर की है वो कब तक आ जाएगी, छब्बीस फरवरी तक। छब्बीस फरवरी एक एक्सपेक्टेड डेट आपको बता रहा हूँ कि छब्बीस फरवरी ऊपर नीचे हो सकता है दो तीन दिन, और वहीं रिजल्ट कब तक आ जाएगा तो अगर अपन छब्बीस फरवरी में अगर टू मंथ ऐड कर कर चले, टू मंथ ऐड कर कर चले तो अपना जो मार्च अप्रैल, मतलब अप्रैल के एंड वीक में आपका जो रिजल्ट है वो अनाउंस्ड हो जाएगा। अप्रैल के एंड वीक में आपका रिजल्ट अनाउंस्ड हो जाएगा। तो जुड़े रहिए आप हमारे चैनल पर, क्योंकि जैसी एसएससी जीडी के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट आती है हमारे चैनल के माध्यम से आपको सबसे पहले प्रोवाइड कर दी जाती है। तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। क्या कर लेना है? सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि जो भी अपडेट रहती है सबसे पहले हम आपके पास लेकर आते हैं। मिलते किसी न्यू वीडियो न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। कट ऑफ जरूर से देख लेना।